आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello students, let's start the question. Question here is when a flaccid cell is placed in the hypotonic solution, it becomes plasmolysed or deplasmolysed. Right, तो यहाँ पे हमें पूछा गया है कि जब एक flaccid सेल जो है वो प्लेस किया जाता है hypotonic solution में तो वो प्लाज्मोलाइज या फिर डीप्लाज्मोलाइज होता है। ओके, अब आप यहाँ पे पूछेंगे flaccid सेल जो है ये कौन सा सेल होता है, तो flaccid सेल जो है ये हमारा सेल है in which water flows in and out of the cell. तो ये जो है हमारा सेल होता है जिसमें पानी जो है सेल के अंदर और बाहर जाता है, that is in the equilibrium. हम इस सेल को कह सकते हैं कि ये जो है हमारा सेल है जिसे हम आइसोटोनिक सॉल्यूशन में रखते हैं और यहाँ पे जितना वाटर जो है सेल के अंदर आता है उतना ही सेल के बाहर जाता है। तो इस टाइप का जो हमारा सेल है उसे flaccid सेल कहा जाता है। अब इस सेल को जब हम hypotonic solution में रखते हैं, आप देखिए this is here the hypotonic solution, और hypotonic solution में क्या होगा, जो वाटर है बाहर से वो हमारे सेल के अंदर जो है एंटर कर जाएगा और यहाँ पे जो हमारा सेल है it gets swollen, means यहाँ पे जो है हो रही है डीप्लाज्मोलाइसिस, या यूँ कह सकते हैं यहाँ पे हमारा जो सेल है अब वो डीप्लाज्मोलाइज होगा, because यहाँ पे क्या होगा, बाहर जो है लोअर एक्सटर्नल ऑस्मोटिक प्रेशर है जिसकी वजह से हमारा ज़्यादा पानी जो है वो जा रहा है सेल के अंदर, right, and it ultimately leads to the deplasmolysis. Okay, इसी मैनर में अगर हम बात करें यहाँ पे प्लाज्मोलाइसिस की, तो प्लाज्मोलाइसिस जो है वो हमारी प्रोसेस होती है जिसमें जो हमारा सेल है it loses water, तो वाटर जो है वो लूज करता है cell in the hypertonic solution because इसमें ज़्यादा वाटर जो है वाटर कम्स आउट, या यूँ कह सकते हैं वाटर जो है वो सेल के बाहर आता है, राइट, जिसकी वजह से जो हमारा यहाँ पे सेपरेशन है सेल मेम्ब्रेन का सेल वॉल से वो देखने को मिलता है in the plant cell. So this is all about the plasmolysis and the deplasmolysis.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400 400 400 पर।